Hello students, welcome to Sachin Goyal classes. तो देखो, जैसे कल जो आपने test दिया था, सबसे पहले क्या करेंगे, आज हम उस test को ही डिस्कस करते हैं वन बाय वन। जो है मार्क्स, हर क्वेश्चन जो है इट कैरीज वन मार्क और जो है mcqs हैं। तो हर क्वेश्चन का जो है जजमेंट हम करते हैं, क्या क्या क्वेश्चंस थे, सही थे, देखते हैं। आप देखो, आप अपने, वैसे तो आपने इट वॉज़ वेरी एंथुजियास्टिक, आपका पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा था, बट स्टिल एक बार हम ये आंसर्स डिस्कस करते हैं, कौन से सही हैं, कौन से गलत हैं, <clears throat> किसमें क्या मिस्टेक है, वो हम देखते हैं ज़रा, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट वन वाला जो है, which of the following is the balanced chemical equation for zinc plus silver nitrate give zinc nitrate plus silver. तो देखिए, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है जो है वो ये जिंक ए ऑप्शन है। इसमें जो है आप थोड़ा सा जस्टिफिकेशन हम साथ साथ करते चलेंगे भाई, बाकी जो है गलत क्यों है, बाकी गलत किस लिए हैं। देखो, पहले केस में पहली बात तो ये, इस केस में सेकंड केस में क्या गलती है कि यहाँ पर नाइट्रेट, जैसे आप देखो यहाँ पर नाइट्रेट बैलेंस नहीं है, यहाँ दो है और यहाँ एक है, ठीक है, तो इस पर कांटा लग गया। उसके बाद दूसरे केस में आप जो है, जो गलत बात ये है इसके अंदर कि ये अनबैलेंस्ड है, ये टू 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 सारे टू टू लगा रखे हैं, इक्वेशन बैलेंस्ड नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगली चीज़ क्या आती है, तो अब इसमें देखो आप जैसे <clears throat> यहाँ पर क्या हुआ, उसके बाद अगले केस में क्या है कि जैसे जो है यहाँ पर डी ऑप्शन भी गलत क्यों है, डी ऑप्शन गलत क्यों है कि यहाँ पर अगेन जो है इसकी बैलेंसिंग गड़बड़ है, यहाँ पर नाइट्रेट दो है, यहाँ पर नाइट्रेट एक है, तो सब में कोई ना कोई गलती थी। तो सबसे पहले वाला जो आपका आंसर है फर्स्ट में ये ए ऑप्शन आ जाएगा आपके पास। नेक्स्ट आते हैं सेकंड क्वेश्चन में आते हैं, तो इसका आंसर आएगा डी, ठीक है, इसका आंसर आएगा डी। बाकी सब में गलतियाँ किस लिए हैं, अगर इस क्वेश्चन को हम ध्यान से देखते हैं तो ये जो है जैसे एक एक करके हम बात करें, iron filings react with steam to produce solid iron third oxide and hydrogen gas, ठीक है। तो जैसे हर एक में मैं आपको ये बताऊं भी गलतियां क्या क्या हैं, तो इसमें आपको बैलेंस इक्वेशन लिखनी थी। आयरन थर्ड ऑक्साइड की इक्वेशन जो फार्मूला है वो बिल्कुल सही है, F E two O three होता है, वो सब में सही दिया हुआ है। लेकिन क्या है, जैसे फर्स्ट वाले ऑप्शन में अगर हम चलें तो बैलेंसिंग सही नहीं है, फर्स्ट ऑप्शन में बैलेंसिंग सही नहीं है। दूसरे ऑप्शन में अगर हम चलें तो यहाँ पर जो है आ, सारा कुछ सही होता है दिखते हुए बावजूद यहाँ पर एक छोटा सा देखो माइन्यूट सा अंतर है कि जो लिखा iron filings react with steam लिखा हुआ है, जबकि यहाँ पर ये फिजिकल स्टेट जो है ये लिक्विड दे दी, जबकि स्टीम की फिजिकल स्टेट क्या होती है, गैस होती है। ये जो है ना, ये अंतर था दोनों के अंदर, तो सेकंड ऑप्शन इसलिए गलत हो गया। उसके बाद थर्ड पर आते हैं। <clears throat> थर्ड में क्या है, अगेन जो है बैलेंसिंग वाला पार्ट वो जो है सही नहीं है इसके अंदर, तो जो है आपका सिर्फ इसमें डी ऑप्शन जो है वो सही आएगा इसके अंदर, तो डी जो है इसमें करेक्ट रहेगा।
उसके बाद आते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में अगेन जो है ऑप्शन जो है वो है आपका डी, अगेन आपको बैलेंसिंग से लिंक्ड है। नाइट्रोजन गैस, देखिए एक बात आपको ध्यान रखनी है, जैसे जो गैसेस प्रकृति में हमें जैसी मिलती हैं, जैसे ओ नहीं मिलता कभी, हमेशा क्या मिलता है ओ टू, एन नहीं मिलता कभी भी, नाइट्रोजन में क्या मिलता है एन टू, तो एच नहीं मिलता, हाइड्रोजन जो है एच टू के फॉर्म में मिलता है। तो ये छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है कि ये इसी फॉर्मेट में आपने लिखना होता है। अब देखो क्या है कि <clears throat> इसका डी ऑप्शन जो आया उसमें था balance equation for hydrogen, hydrogen gas combines with nitrogen gas to form ammonia, ammonia होता है एन एच थ्री। तो इसमें जो है पहले ऑप्शन में भी बैलेंसिंग गलत है, दूसरे ऑप्शन में भी बैलेंसिंग की ही गलती है, तीसरे ऑप्शन में भी जो है बैलेंसिंग की ही गलती है बेसिकली। तो बैलेंसिंग की गलती थी तो डी ऑप्शन इसमें करेक्ट आएगा। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं हम। तो the balanced chemical equation for potassium metal reacts with water to give aqueous solution of potassium hydroxide and hydrogen gas. इसकी हम अगर बात करते हैं, अगेन जो है हमें इसमें जो देखना है फोर्थ ऑप्शन में, यहाँ पर आपके पास बी जो क्वेश्चन है ये सही है। Potassium metal reacts with water to give aqueous solution of potassium hydroxide and hydrogen gas. तो इसमें पहले वाले ऑप्शन में जो है बेसिकली बैलेंसिंग की गलती है। तीसरे सी ऑप्शन में जो है यहाँ पर जो ये के ओ एच की फिजिकल स्टेट लिक्विड लिखी हुई है, ये भी जो है इसके अंदर एक जो गलती है, ये गलती है, बाकी बैलेंसिंग की गलती इसमें हालांकि सही है। उसके बाद तीसरे केस में जब आप आते हैं, सॉरी जो आपका फोर्थ ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन में अगेन जो है आपके पास जो बेसिकली इसमें मिस्टेक है वो क्या है कि इसके अंदर जो है बैलेंसिंग जो है वो वो गलत की हुई है। तो इसीलिए क्या होता है कि आपके पास जो है जो इसका करेक्ट आंसर बनता है वो बी ऑप्शन बनता है। नेक्स्ट में आते हैं, नेक्स्ट फिफ्थ को देखते हैं हम। फिफ्थ में जो है आपके पास करेक्ट आंसर इसका आएगा ए। ये कहता है when dilute hydrochloric acid is added to zinc then hydrogen gas and zinc chloride is produced, ये बात बिल्कुल सही है। क्लोरीन गैस और जिंक हाइड्रोक्साइड इज प्रोड्यूस्ड गलत है। नो रिएक्शन टेक्स प्लेस, ये बात भी गलत है। Zinc salt and water produced, ये बात भी जो है गलत है क्योंकि वाटर नहीं हाइड्रोजन गैस बनती है इसमें। जिंक सॉल्ट वाली बात सही है मगर वाटर नहीं हाइड्रोजन गैस बनती है उसके अंदर। सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं, तो सिक्स क्वेश्चन में जो है ये तो खैर सीधा साधा है, on heating magnesium ribbon a dazzling white flame is produced, तो एक डेजलिंग वाइट फ्लेम जो है इसके अंदर प्रोड्यूस होता है। तो ये सिक्स क्वेश्चन में आपके पास ये जो है बी ऑप्शन आ गया। सेवन्थ की जब आप बात करेंगे, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम, जैसे सेवन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन में सेवन्थ क्वेश्चन में जब हम बात करें, in a chemical reaction में balance the number of molecules on the reactant and product side. इसमें कहता है कि क्या हम मॉलिक्यूल्स बैलेंस करते हैं, तो ये स्टेटमेंट क्या आ गया आपके पास, ये फॉल्स आ गई क्योंकि मॉलिक्यूल्स नहीं, हम एटम्स बैलेंस करते हैं। हर तरफ जो है हम जो दोनों तरफ हमें बेसिकली इक्वल जो करने होते हैं वो एटम्स दोनों तरफ बराबर करने होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट पे चलते हैं, नेक्स्ट जो है उसको देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, एट्थ क्वेश्चन कहता है आपके पास, Anhydrous ferrous sulphate is heated strongly, it decomposes to give solid ferric oxide, sodium sulphur dioxide and sulphur trioxide gases. The balanced equation is, जब हम इसकी बात करते हैं तो एट्थ का आंसर आता है आपके पास ये बी ऑप्शन। बी ऑप्शन किस लिए? क्योंकि यहाँ पर एक एक करके जो गलत है उनको हम देखें। पहले केस में बैलेंसिंग सही नहीं है, ठीक है, और सी के अंदर जो है आपके पास फिजिकल स्टेट फेरस सल्फेट की गलत लिखी हुई है, लिक्विड अदर देन बैलेंसिंग भी गलत है इसके अंदर। उसके बाद नेक्स्ट वाले केस में जो है यहाँ पर देखो सल्फर ट्राइऑक्साइड की फिजिकल स्टेट लिक्विड लिखी हुई है, जो कि बात गलत है, तो इसमें आंसर जो है आपका बी आंसर जो है वो सही आता है इसके अंदर। ओके, नेक्स्ट जो है उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में आगे देखते हैं, which of the following observations indicate that a chemical reaction has taken place. ठीक है, इसमें जब हम बात करते हैं तो इसका आंसर आता है uh, जो ए ऑप्शन आता है, evolution of a gas. Gas absorb नहीं होती किसी ऐसे रिएक्शन में, एब्जॉर्प्शन एड्सॉर्ब भी नहीं होती, इनहेल भी नहीं होती, ऐसा कुछ नहीं। तो बेस्ट ऑप्शन इसका क्या है, evolution of a gas. Tenth question की जब आप बात करते हैं, टेंथ क्वेश्चन में जो है आपके पास क्या चीज़ आती है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर जैसे टेन को देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर टेन में जो है इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन क्या कहता है कि आयरन और वाटर से स्टीम की रिएक्शन से जो F E three O four और एच टू बनता है is not a balanced equation. ये बैलेंस्ड क्यों नहीं है? क्योंकि पहला ऑप्शन ये कहता है number of hydrogen atoms are unequal on the reactant product side. ये बात तो गलत है। इस इक्वेशन को अगर देखोगे तो दो ही इधर है, दो दोनों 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 तरफ आपके पास दो दो हाइड्रोजन है, उस हिसाब से तो ये बात गलत हो जाती है। Number of iron atoms are more on the reactants than on the product side, ये बात भी गलत है। जो है आयरन एटम्स जो है इस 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 इक्वेशन के बैलेंसिंग के हिसाब से देखें, iron atoms are more on the reactant side, नहीं रिएक्टेंट साइड पर बल्कि कम है, ठीक है ना, यहाँ पर वन है और यहाँ पर क्या है थ्री है। उसके बाद आपके पास आता है C option, physical states mention are not correct. Physical states mention जो है ये तो बिल्कुल सही है भाई, सॉलिड दिए हुआ है, ये स्टीम, स्टीम के लिए आपके पास लिक्विड लिखा हुआ है, सॉलिड लिखा हुआ है, ये सॉलिड लिखा हुआ है, तो ये गैस के लिए अपवर्ड एरो दिखाया जाता है, तो सारी बातें सही है। डी ऑप्शन जो है वो आपके पास क्या आता है इसके अंदर सही आता है, जो इसको सही से एक्सप्लेन करता है कि भाई ये बैलेंस क्यों नहीं है। Number of iron and oxygen atoms are unequal on reactant and product side, दोनों तरफ बराबर बराबर कौन नहीं, आयरन और ऑक्सीजन बराबर नहीं है, इधर आयरन वन है, इधर आयरन थ्री है, इधर ऑक्सीजन एक है और इधर ऑक्सीजन फोर है, इस तरीके से। तो देखो बेसिकली क्या है कि ये mcqs में आपको you have to choose the best option, इस चीज़ की आपको बहुत प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, ठीक है। Next eleventh question, which of the following is a balanced chemical equation for the reaction lead plus copper second chloride gives lead chloride plus copper. ठीक है, तो इसमें जो है इसमें से फिर से जो है इलेवेंथ में आपके पास जो आंसर आएगा वो ऑप्शन सही आएगा सी। ठीक है, इसमें देखें हम क्या-क्या गलतियां हैं। सबसे पहले वाले में अगर हम देखेंगे तो उसमें तो आपके पास जो है बेसिक मिस्टेक क्या आती है, आपकी बैलेंसिंग जो है वो वो गड़बड़ है, इधर क्लोरीन दो है और इधर क्लोरीन इसने चार कर दिए। सेकंड वाले केस में जो है फिर से इधर क्लोरीन चार है और इधर क्लोरीन दो है, ये गलत हो गया। और, और डी ऑप्शन में भी आपके पास क्या है कि जैसे ये कॉपर बैलेंस नहीं है, इधर कॉपर एक है और इधर कॉपर दो है, ठीक है। तो सिर्फ आपका सी ऑप्शन ऐसा है जो परफेक्ट है बिल्कुल इसके अंदर, वो इसके अंदर फिट आएगा। तो you have chosen the best answer. उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे जब हम बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास ट्वेल्थ क्वेश्चन। ट्वेल्थ क्वेश्चन में वो क्या कहता है हमें कि जो है identify the balanced chemical equation for the reaction barium chloride plus sodium sulphate gives barium sulphate plus sodium chloride. इसकी हम बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन आता है वो आता है आपके पास सी। सी को तो बाकी, बाकी देखो एक ज़रूरी बात होती है कि आप जजमेंट कर लें बाकी गलत क्यों है। कई बार क्वेश्चन ऐसा होता है कि you don't know the correct answer, मगर क्या होता है you move the odd man out, आप जो है गलत आंसर को बाहर निकालते रहते हैं तो पता लग जाता है फॉर श्योर ये चीज़ तो गलत है ही है, ठीक है। तो अब इसमें क्वेश्चन में क्या है, जैसे जो है रिएक्शन के हिसाब से ये बैलेंस नहीं है, यहाँ पर सोडियम दो है और यहाँ पर सोडियम वन है। उसके बाद अगेन यहाँ पर सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला ही गलत है, फॉर्मूला मेकिंग मैं आपको समझा चुका हूँ। डी ऑप्शन में फिर से सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला गलत है, तो जो है आपका इसमें बेस्ट ऑप्शन क्या आएगा, जो है वो सी ऑप्शन आएगा। Moving on to thirteenth question, the chemical reaction in which heat is evolve is called, जिसमें हीट इवॉल्व होती है तो खैर सीधा साधा सा क्वेश्चन था जो थर्टींथ है, एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन, इसको आप एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हो, तो straight forward information based question है, आपको आता है पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो छुट्टी। उसके बाद जो है फोर्टीन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन का आंसर है C, in a precipitation reaction one of the products formed is insoluble salt. जो जब आप मिक्स करते हो सॉल्यूशंस को तो जो इनसॉल्युबल, जो यानी डिजॉल्व नहीं करता होता, सॉलिड बन जाता है ना, वो है प्रेसिपिटेट कहलाता है, ठीक है। फिफ्टींथ क्वेश्चन जो है इसका आंसर जो है आपके पास क्या आएगा, B, a metal forms a chloride of the type M C L two, the valency of the metal with respect to chlorine is, बड़ी सीधी सी बात है, जैसे कोई आपका सी ए सी एल टू है या M G C L two है, है ना, तो उससे साफ साफ पता लगता है आपको जो क्लोरी, क्योंकि क्लोराइड जो होता है उसकी वैलेंसी वन होती है, तो दो क्लोरीन लगेंगे, दो क्लोराइड लगेंगे, इसका मतलब आपके सामने मेटल ऐसा है जिसकी वैलेंसी क्या होगी, टू होगी। तो टू वैलेंसी वाला जो मेटल है, टू वैलेंसी वाला जो मेटल है वो कौन सा है आपका, वो बेसिकली यहाँ पर जैसे ये मैग्नीशियम, कैल्शियम, बेरियम, इस तरह का कोई ना कोई मेटल होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट अपने आते हैं सिक्सटीन्थ पर। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर क्या आएगा, ऑप्शन आएगा ए। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या दिक्कत आती है, पोटेशियम क्लोरेट, ये तो आपने कभी सुना ही नहीं, क्लोरेट आपको मैंने क्लोराइड बताया, कभी क्लोरेट तो बताया नहीं, तो अभी कोई बात नहीं, नहीं बताया तो कोई बात नहीं, आपको क्वेश्चन से तो पीछे नहीं भागना ना कि मुझे नहीं आता। देखो सबसे पहली बात क्लोरेट का ध्यान से देखोगे यहाँ सब में फॉर्मूला सेम लिखा है, तो वो तो इसमें हर्डल आएगा ही नहीं आपके लिए। हाँ ये आपको बता देता हूँ, जब बात हुई है तो C L O three negative होता है। मैंने आपसे जब लिस्ट शेयर की थी तो वो तब भी मैंने आपको बताया था कि वो लिस्ट जो है वो टेंथ लेवल की है, इलेवन ट्वेल्थ में उसकी ज़रूरत पड़ती है, आगे जा, जाके हम जब ये ज़्यादा करते हैं, बट स्टिल अगर एक ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, आ सकता है ये एग्जाम्स में, तो देखो इसमें क्या है, क्लोरेट नाम जरूर आया मगर आपके लिए कोई बॉदरेशन नहीं क्रिएट करेगा वो। फॉर्मूला हर जगह के सी एल ओ थ्री है, इसका मतलब के सी एल ओ थ्री तो सही लिखा हुआ है, चारों ऑप्शंस में एक जैसा है। तो अब जो है इसमें जो बात आती है वो क्या है कि इसमें आपको इस अगेन बैलेंस्ड इक्वेशन आपको सर्च करनी है इसके अंदर। तो फिर से जो है इसको बैलेंसिंग के हिसाब से अगर हम देखें तो सेकंड ऑप्शन में बैलेंसिंग सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में भी आपके पास क्या है, बैलेंसिंग की ही प्रॉब्लम है। उसके बाद तीनों ऑप्शंस में आपके पास जो है जो बैलेंसिंग जो है वो ही गलत है। सो बेसिकली जो है आपका इसमें चेक करेंगे जब आप बैलेंसिंग को तो ए ऑप्शन आपके पास सही आएगा। नेक्स्ट सेवनटीन देखते हैं, which of the following is the first step to write an equation. तो सबसे पहला काम आप जो करते हैं इसके अंदर वो क्या करते हैं, change the statement to symbols and formula. Symbol और फार्मूला में चेंज करते हैं। तो कहीं कहीं जैसे एटम्स होते हैं तो सिंबल्स आ जाते हैं, और अगर मॉलिक्यूल होता है तो फार्मूला लिखा जाता है उसका, है ना। तो जो है आप इसमें पहला स्टेप ये करते हैं जब आप इक्वेशन करते हैं। नेक्स्ट आइए एटीन्थ पर, द सबस्क्रिप्ट एस, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था ये तो, मेंशनड आफ्टर अ सिंबल और formula of a substance in chemical equation indicates, जो है इसके अंदर आपके पास ऑप्शन आ गया बी सॉलिड। भाई आपको बता ही रखा है, तो स्मॉल एस के लिए सॉलिड के लिए एस आ जाता है, लिक्विड के लिए एल आ जाता है, गैसेस के लिए जी आ जाता है, और वेपर्स सॉरी आपके एक्वस स्टेट के लिए ए क्यू आ जाता है, ठीक है। तो ये जो है आपके पास इसमें बी ऑप्शन आ जाएगा। आगे बढ़े फाइनल क्वेश्चंस के लिए, तो इसमें जो है नाइनटीन्थ क्वेश्चन को देखें अपने। नाइनटीन्थ क्वेश्चन कहता है द सिंबल, ये डाउनवर्ड एरो, ठीक है, ये डाउनवर्ड एरो ये mention next to a substance in a chemical equation indicates, ये मे भी हो सकता है मैंने आपको ना बताया हो या कहीं रह गया हो तो भी कोई बात नहीं, आपको देखो थोड़ा आप खुद भी एक्सप्लोर करो, बुक्स को एक्सप्लोर करो। ये हालांकि पुरानी मेथोडोलॉजी है कि किसी रिएक्शन में जब प्रोडक्ट एंड पर कोई गैस बनती थी तो उसको अपवर्ड एरो से दिखाते हैं, और कोई प्रोडक्ट में अगर प्रेसिपिटेट बनता है, सॉलिड इनसॉल्युबल सॉल्ट बन जाता है प्रोडक्ट एंड पर, तो उसको डाउनवर्ड एरो से दिखाते हैं। तो यहाँ पर जो है नाइनटीन्थ का आंसर आपके पास अगेन क्या आएगा, formation of a precipitate. इस डाउनवर्ड एरो को प्रेसिपिटेट को दिखाने के लिए हम दिखाते होते हैं, ठीक है। Last of all, one observation that helps us to say a chemical reaction has taken place is change of temperature. बिल्कुल सही बात है, एक्सोथर्मिक या एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा तो वो जो हमें बताएगा कि भाई ये जो है एक केमिकल रिएक्शन हुआ है, उनमें से कईयों में से एक एविडेंस ये भी हमें जो हेल्प करता है। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। और इसमें जो है इन ट्वेंटी क्वेश्चंस को ये अभी तक जितना हमने पढ़ा उतने तक में है, मतलब आप ये कह दें कि CLASS 10 का जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन से पहले पहले वाला जितना पोर्शन है उतने इससे बेस्ड ही हमने छोटा सा test लिया, and you were very enthusiastic, result was overwhelming. तो जो है आपने सीखा बहुत अच्छे से, तो I hope this observation is going to help. इसको अच्छे से देखो और अपनी गलतियों को सीखने की कोशिश करो, ओके।